नमस्कार दोस्तो अब यभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी बिग ब्रेकी निउज आप सीधा लाइव देख सकते हैं नकली करेंसी को लेकर महाराष्ट के ठाने से बड़ी ख़बर सामने आई है यहाँ ठाने क्राइम बिरांच की यूनिट पांच ने पाल घर से 2000 रुपे के जाली नोट परमत किये हैं जिनका मुल्य करीब 8 करोड रुपे आका जा रहा है ये नोटों के बंडल आप देख सकते हैं हैरान मत होना क्योंकि यह नकली नोट है ना की असली नोट इस दोरान क्राइम बिरांच की टीम ने दो लोगों को गरपतार किया है ये दोनों ही पाल घर के रहने वाले हैं इससे जुड़े अन्य आरुपियों की तलास की जारी है आठ करोड रुपे की जो नकली करेंसी ठाणे पुलिस ने पकड़ी है उसे बजार में उतारने की तयारी चल रही थी लेकिन ठाणे क्राइम बिरांच पुलिस ने मार्केट में आने से पहले ही इस नकली करेंसी को पकड़ लिया है नकली करेंसी के साथ थाने क्राइम ब्राइंच ने पाल घर से दो लोग को इपकड़ा है जिन से पूछताच की जा रही है वह दूस्तो रिपोर्ट के मुताविक थाने क्राइम ब्राइंच पुलिस ने 52 वर्सी राम सर्मा और 55 वर्सी राजिंदर राउत को पकड़ा है थाने क्राइम ब्राइंच की माने तो आरूपी पाल घर के रहने वाले हैं नकली नोटों को बजार तक पहुंचाने का काम कर रहे थी इस बाबा जानकारी देते हुए ठाने क्राइम ब्राइंच पुलिस ने बता कि गिरफ्ट में आए दोनों अभ्योक्तों के पास 2000 रुपे के नकली करेंसी के साथ 400 बंडल बरामद हुए हैं फिलाल पुलिस अब यह पतालगानी की कोसिस कर रही है कि इन लोगों का नेक्रवर कहां तक फैला हुआ है ऐसा बता जा रहा है कि दूस्तों बजार में 2000 रुपे के नोटों की कमी को देखते हुए जाल साज इसका फाइदा उठाना चारे ही लेकिन उससे पहले दूस्तों ठाने पुलिस ने इस गेंग का भांडा फोड दिया है तो बहुती बड़ी ख़बर इस वक्त आ रही है दूस्तों लाक नहीं दो लाक नहीं बल्कि आठ करोड रुपे दूस्तों नकली पाए है पुलिस आप दूस्तों इन से लगातार पूँचताज कर रही है तो बहुती बड़ी ख़बर आप सभी अलट रहें स्रक्षित रहें